नमस्कार साथियो स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में साथियो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले है पोस्ट अपिस की एक दमाकेदार स्कीम और SBA की भी एक दमाकेदार स्कीम जिसमें Senior Citizen को काफी अच्छा इंटरेस्ट मिल रहा है जैसे के Senior Citizen Saving Scheme इसके अंदर आप कितना पैसा डालोगे तो कितना return मिलता है जनरली बहुत सारे लोगों को confusion होता है मैं 2 लाग डालोगा तो हर 3 मेने कितना व्याज आएगा आज की इस वीडियो में हम डिटेल में देखने वाले क्या कुछ खास है आगे बढ़ने से पहले अगर दोस्तो चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करदीजे मेरे यारो और वीडियो को लाइक करदीजे बुजूर गो वीडियो को लाइक करदो मेरे यारो साथि अप पहले हम समझ लेते हैं SESS के बारे में थोड़ा डीटेल में SESS कौन कौन Open करवा सकता है यानि कि Senior Citizen Scheme 60 साल के उपर के कोई भी वेक्ती बारत का नागरिक है वो Open करवा सकता है एकाउंट सिंगल और जॉइंड भी Open करवा सकता है एकाउंट खोलने के बाद minimum कितना रुपया invest करना है आप 1000 रुपय investment कर सकते हो और maximum इसकी 30 लाग के limit है इससे ज़्यादा होगा नहीं इसकी period की बात करें तो 5 साल का period है 5 साल का lock रहेगा बीच में एकाउंट close होगा नहीं और और आगे बात करें तो इसके document में यानि कि काफी एक अच्छा rate of interest है और tax में 50,000 तक tax में छूट है और उसके उपर अगर आपकी taxable income नहीं है तो यहाँ पे 15H पॉम बर दीजिए तो भी tax नहीं लगेगा सबसे बेले बात कर लेते हैं आप कितना पैसा लगाओगे तो कितना return मिलेगा यहाँ पे अगर हम 1,000,000 रुपे लगाते हैं पांच साल के लिए तो आपको हर तिन मेने मिलेगा 2,050 रुपिया और साल का interest बन जाएगा 8,200 रुपिया और total जो है वो return मिलेगा 41,000 पांच साल का मिला कि 41,000 व्याज मिलेगा अगर हम 2,000,000 रुपिया तो हर तिन मेने व्याज मिलेगा 4,100 रुपिया और total साल का interest बनता है 16,400 और total 5 साल का व्याज हो जाएगा 82,000 यानि की 82,000 रुपिया अभी हम 5,000,000 का investment करेगे तो हमें हर तिन मेने व्याज मिलेगा 10,250 और साल का व्याज बन जाएगा 41,000 और 5 साल में total interest आप कमा पाओगे 2,500,000 अभी एस कीम में 10,000,000 रुपिया आप इन्वेस्मेंट करोगे तो हर तिन मेने आपको मिलेगा 20,500 रुपिया और साल का interest बन जाएगा 22,000 और total जो interest आपको 5 साल में मिलेगा 4,10,000 रुपिया अभी 20,000,000 रुपिया आप अगर इन्वेस्मेंट करोगे SCSS में तो आपको हर तिन मेने मिलेगा 41,000 व्याज के तौर पे और total होता है 1,64,000 पूरे साल का और total 5 साल का ये व्याज हो जाएगा 8,20,000 रुपिया अभी दोस्तो 30,000,000 अगर इन्वेस्मेंट करोगे तो जो कि इसकी full limit है तो आपको 3 मेने का व्याज मिलेगा 61,500 और पूरे साल का मिला के 2,40,000 रुपिया और पूरे 5 साल का मिला के 12,30,000 रुपिया आपको व्याज खाते में दे दिया जाएगा एक उच्छे SCSS के अंदर अगर आप senior citizen है आपके घर में कोई senior citizen है आजी post office या bank visit कीजिए और अपना खाता खुलवा लिए जय हिन जय बारत